आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो पर, जहां पर हम आज चर्चा करेंगे FEL के बारे में, फ्यूचर एंटरप्राइज लिमिटेड, जो मर्ज एंटिटी हो जाएगी once we have all the approval obtain. जो अप्रूवल है वही एक थोड़ा सा, और CCI का अप्रूवल जो प्राइमरीली है वही एक थोड़ा सा डिले का कारण हो रहा है इस डील को कंप्लीट होने के लिए और स्टॉक को रिएक्ट करने के लिए। आपको थोड़ा पेशेंस रखना है। आइए चलकर जाने सितंबर 18 को हम क्या कर सकते हैं, क्या प्राइस चल रहा है और क्या सेटअप चल रहा है स्टॉक के रेफरेंस में। अब हम सबसे पहले स्टॉक का आज का प्राइस देखते हैं। तो आज का जो प्राइस चल रहा है फोर्टीन रुपीज थर्टी फाइव पैसे के आसपास चल रहा है। कल के कंपैरिजन में नेगेटिव खुला है, मॉर्निंग में ऊपर दिखा था पर फिर थोड़ा सा नेगेटिव हो गया है। पर ओवरऑल देखें तो अभी के हिसाब से कल के रेफरेंस में रिलेटिवली हायर प्राइस पर है। तो आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है यहाँ पर फिर से इसको खरीदने की दोस्तों, तो आप इसको अपॉर्चुनिटी को मत छोड़िएगा। अगर शॉर्ट टर्म का टाइम फ्रेम देखें तो पांच मिनट के चार्ट के लिए देखिए, जो इसका बंद प्राइस हुआ था कल का वो 1435 के आसपास हुआ था और अभी वहीं पे ही ऑलमोस्ट चल रहा है। सुबह के टाइम पे पॉजिटिव गया था 1460 तक, उसके बाद थोड़ा सा नेगेटिव भी गया 1420 और उसके बाद में अब ये 1435 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो ऐसे स्टॉक में आपको ध्यान रखना है दोस्तों कि आपने जब भी अपना कोई स्पेसिफिक पोर्टफोलियो लगाया है तो पोर्टफोलियो का 5% से ज्यादा एक स्मॉल कैप या मिड कैप पे मत कीजिएगा। ये एक बेसिक प्रिंसिपल है जो हमारे seven mistakes to avoid market के वीडियो में भी हमने बताए हुए हैं चीजें, तो आपको थोड़ा ध्यान रखना है इस बात का। आज अगर निफ्टी की बात करें, निफ्टी ने कारोबार अभी थोड़ा ढीला किया हुआ है, पॉजिटिव खुला पर नेगेटिव व्यू बन रहा है, हो सकता है थोड़ा शॉर्ट हो सके मार्केट यहाँ से, पर अपने हिसाब से आप देखिएगा। तो देखिए, कुछ लोग हमें बोलते हैं सर टेक्निकल काम नहीं करते हैं न्यूज बेस्ड स्टॉक में। हो सकता है आपकी इंफॉर्मेशन सही है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू सही है, पर based on our experience still technical do hold true. जैसे हम हमेशा कहते हैं भाव भगवान होता है, आप कुछ भी समझे, अगर आप ये चार्ट किसी को भी दिखाएंगे, चाहे एक न्यू बिगनर पर्सन है या फिर जो सीजन्ड इन्वेस्टर है, अगर ये चार्ट किसी को भी दिखाएंगे और पूछेंगे कि स्टॉक का आगे का क्या व्यू बनेगा, तो टेक्निकली अगर देखेंगे इसने एक चैनल को फॉर्म किया हुआ है, थोड़ा चैनल वाइड है वो एक्सेप्ट करते हैं, पर ये चैनल फॉर्मेशन है और चैनल का डायरेक्शन अपवर्ड है। तो ये जब तक इस चैनल के अंदर है, I don't think कि कोई भी इसको कह सकता है कि ये यहां से नीचे अपॉर्चुनिटी है। चैनल का नीचे का पोर्शन आए डेफिनेटली आपको खरीदना है। अब यहाँ पर ये रेंज बन रही है बहुत अच्छी, 14 से 15 की जो रेंज बन रही है ये बहुत अच्छी रेंज बन रही है जिसमें आप अक्यूमुलेट कर सकते हैं और पिछले 3-4 दिनों से अक्यूमुलेशन हो रहा है इसका, तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अगर सुपर ट्रेंड के हिसाब से देखें तो सुपर ट्रेंड क्लियरली एक डाउनवर्ड इंडिकेट कर रहा है। सेवनटीन रुपीज फिफ्टीन पैसा इसका स्टॉप लॉस है अभी के लिए। अगर ये ऐसे ही इस पोजीशन पर रहा तो यहां से बहुत जल्दी जब ऊपर चलना शुरू होगा तो आगे ये फ्लैट हो जाएगा और ये इसको क्रॉस करके फिर ये बाय सिग्नल देगा। तो अभी इसको बाय सिग्नल देने में सुपर ट्रेंड को थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि एक स्लो इंडिकेटर है आपको देखे तो। दोस्तों हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपके पास कुछ टाइम है स्पेशली वीकेंड पर, तो आप ये एजुकेशन वीडियो देख सकते हैं। इसमें करीब 35 वीडियोस हैं हमारे पास में और हम हर हफ्ते वीकेंड पे स्पेशली एक या दो वीडियो और ऐड करते रहते हैं जो based on our request we get it. तो आपको यहाँ पे हेल्प मिलेगी और seven mistakes to avoid market तो आपको एक जरूर ही देखना चाहिए हमारे हिसाब से। अब अगर अगला पैरामीटर देखें तो बुलिंजर बैंड, ये बुलिंजर बैंड के लोअर हिस्से में आ रहा है पर हिस्से से बाहर नहीं निकल रहा है, वो अच्छी बात है। सबसे पहले इसको करना क्या होगा, सबसे पहले इसको बुलिंजर बैंड के मीन के पास जाना है। 1695 का भी का आज का लेवल है, तो यहाँ तक जाने के लिए इसको थोड़ा एफर्ट लगाना पड़ेगा, उसके बाद फिर ये ऊपर डायरेक्शन शुरू हो जाएगी। अब कुछ और इन्फॉर्मेशन आपके पास, आपके लिए इसके पास शेयर करते हैं, तो please consult your financial adviser. और अगर बात करें, जैसा आपको थोड़ा सा हिस्ट्री के हिसाब से बताता है, सीसीआई का अप्रूवल एक ईजी प्रोसेस नहीं है। आपको याद होगा जब Future Group के फ्यूचर कूपन का हिस्सेदारी ले रहा था 49% अमेजन, तो उसमें सीसीआई ने अप्रूवल देर से दिया था। हमें याद है 2019 की बात है, नवंबर फर्स्ट को ये न्यूज अनाउंस हुई थी कि Amazon is willing to buy this, और 29 नवंबर को इसका अप्रूवल ऑब्टेन हुआ था। तो तब भी 28 डेज लगे थे अमेजन को इसका अप्रूवल लेने के लिए। तो अब आप समझिए ये डील जो है ये थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड डील है, इसमें सिर्फ एक एंटिटी मर्ज नहीं हो रही है या रिलायंस सिर्फ एक एंटिटी को खरीद नहीं रहा है, वो उनके फ्रंट एंड स्टोर्स को खरीद रहा है, सारे एफबीबी सारे के सारे स्टोर्स जाएंगे उनके पास में, वो उनकी बैक एंड वेयर हाउसिंग को खरीद रहा है और साथ में सप्लाई चेन को खरीद रहा है। तो इसमें तीन डिफरेंट चीज इंक्लूडेड है। तो आपको एक्सपेक्टेशन डेफिनेटली ये होनी चाहिए कि ये डील अमेजन की प्रीवियस डील से थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड है और इसमें हो सकता है एक महीने से ज्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि उसमें ही 28 दिन लगे थे आपके, तो इसमें थोड़ा सा आपको यहाँ पर पेशेंस रखने की जरूरत है। यहाँ पर आप ये ध्यान रखें दोस्तों, अगर आप कोई भी फंड स्टॉक मार्केट में लेके आ रहे हैं, हम सिर्फ Future Group की बात नहीं कर रहे हैं, कोई भी फंड अगर आप किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि स्टॉक मार्केट में वो पैसा लगाइए जो आपको कम से कम आने वाले एक साल तक के लिए जरूरत ना हो। अगर आपको कोई शॉर्ट टर्म की नीड है, आपको तीन महीने बाद कोई फंक्शन है उसकी वजह से पैसे हैं और आप सोच रहे हैं कि उसको स्टॉक मार्केट में लगा दें, नहीं, वो गलत अप्रोच होगी। आपको हमेशा लॉन्ग टर्म का देखना है स्टॉक मार्केट में और थोड़ा पेशेंस से काम करना है। यही हमारी एडवाइस है हमारे सब व्यूअर्स को। अब अगर आगे देखें इसके साथ में हमारा टेलीग्राम चैनल बन चुका है, आप चाहें तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर हम देखें आगे, अभी भी हमारे हिसाब से टेक्निकल सेटअप पॉजिटिव है, कुछ पैरामीटर्स नेगेटिव है पर ज्यादातर सेटअप्स जो है विद इन द रेंज है, with in the positive view है। सबसे पहले इसको एलिगेटर इंडिकेटर को क्रॉस करना होगा, जो कि यहां से अब जो मीन सबसे पहला लो लेवल आ रहा है वो फिफ्टीन रुपीज एटी फाइव पैसे के आसपास आ रहा है, जो हमारे हिसाब से जैसे ही सीसीआई का अप्रूवल आएगा तो ये तीन दिन के अंदर इसको क्रॉस करने की कोशिश करेगा। तो सीसीआई का approval is the key thing here. तो देखिए जब इसका अनाउंसमेंट आया था, जब डील अनाउंस हुई थी, तो आपको तब से और अब में अभी तो एक महीना भी नहीं हुआ यहाँ पर, तो अगस्त के उनतीस तारीख से शुरू हुआ है ये, तो इसको अभी आपको एक्सपेक्टेशन ये होनी चाहिए कि सितंबर, towards the end of September वो आपको होना चाहिए इसका कि सितंबर एंड या फिर अक्टूबर के शुरू में ये डील अनाउंस होगी। तो ये बहुत अच्छा अक्यूमुलेशन जोन बन रहा है यहाँ पर। आप अगर आप चार्ट में भी देखेंगे तो ये जो रीजन बन गया है यहाँ पर, जहां पर ट्रेड हो रही है, लोअर सर्किट चल रहा था उसको छोड़ दीजिए, अब यहाँ पर, यहाँ पर अब ट्रेड हो रही है आराम से आपके दिन भर। तो ये एक अच्छा रीजन है जहां पर आप अक्यूमुलेट कर सकते हैं इसको क्वांटिटी को। और आपको याद होगा जब उनतीस नवंबर को अप्रूवल आया था तो ये स्टॉक जूम करके भागे थे सारे के सारे स्टॉक FEL के, पर्टिकुलरली करीब करीब हमें याद है अट्ठारह परसेंट के आसपास इंक्रीमेंट हुआ था वहां पर within a short span of time. तो ये, ये एक नेचुरल फिनोमेना है, सीसीआई का अप्रूवल थोड़ा देर से आएगा, इसलिए आपको थोड़ा सा पेशेंस रखने की जरूरत है यहाँ पर। हमारी सलाह दोस्तों, चौदह और पंद्रह के बीच में आपको अगर FEL मिल रहा है तो आप उसको खरीद लीजिए, बशर्ते आपने या तो फ्रेश इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं इसमें और या फिर आपके पोर्टफोलियो का पांच परसेंट से ज्यादा इसमें अभी तक नहीं है। तो ये चीज आपको ध्यान रखिएगा कि चौदह और पंद्रह की रेंज है इसकी बाइंग करने की और आपका पांच परसेंट से ज्यादा पोर्टफोलियो अलोकेशन नहीं होना चाहिए इसमें। तो ये हम आपको सलाह दे रहे हैं दोस्तों, क्योंकि रिलायंस का ऑब्जेक्टिव क्लियर है, अंबानी साहब रिटेल किंग बनना चाहते हैं, तो उनको रिटेल किंग बनना है तो वो पूरे एफर्ट लगाएंगे, सारा प्रोसेस जैसे नॉर्मल होता है वो चलेगा, सीसीआई का अप्रूवल का टाइम लगेगा ही। उसको आपको ध्यान रखना है कि ये एक स्मॉल इवेंट है, सीसीआई का अप्रूवल, उसके बाद में और भी अप्रूवल आएंगे, तो ऑपरेटर यहाँ पर अपना गेम खेल रहे हैं ताकि किसी तरह से रिटेल इस स्टॉक से या इस ग्रुप के स्टॉक से निकल जाए, वो आपको अवॉइड करना है यहाँ पर। ये हमारी आपको सबसे पहली सलाह है। दोस्तों हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी में एक्टिवली ट्रेड करते हैं। अगर आपको ये हमारी सर्विस चाहिए तो पेड सर्विस आप हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं। हमारा टारगेट छत्तीस रुपए का टारगेट है। टाइम इसमें हम कुछ नहीं कह सकते अभी, आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। जब इसका अप्रूवल आएगा तो इसमें अपर सर्किट शुरू होंगे, ये चीज हमें पूरा क्लियर है बेस्ड ऑन हिस्ट्री। जब फ्यूचर कूपन का अप्रूवल आया था नवंबर उनतीस को, आप चार्ट जाके देख सकते हैं, काफी तेजी से स्टॉक बढ़े थे ये। ओके दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। यहाँ से दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो एक बार लाइक बटन दबाना और अपना समय देने के लिए धन्यवाद। मैं आशा करता हूं आप सीख रहे हैं। जय हिंद, जय भारत।